हेलो दोस्तों आज हम लगाएंगे अपने स्क्रिप्ट में भीट प्ले की थीम कुछ इस तरह का दिखेगा और दोस्तों यह बहुत अच्छी थीम है अगर आप इसको लगाएंगे तो आपके वेबसाइट की स्पीड जो है वह बढ़ जाएगी तो यहां पर देखिए का अप्शन सो होगा दोस्तों तो चलिए इसको शुरू करते हैं अभी हमारा वेबसाइट कुछी चीज तरह का है तो यहां पर सी पेनल में हमको लगिन होना आए उसके बाद अपने इसक्रिप्ट में यहां पर थीम का अप्षन है धीम की अप्षन में जाना है दोस्तों त तो यहाँ पर bit play का जो ए फोल्डर है जीप में है तो इसको डबल क्लिक कर देते हैं श्रिफ 3.5 MB का है दोस्तों तो यह upload होना चालू हो गया है तो दोस्तों इसको upload करने के बाद हम इसको guard कर देते हैं और यहाँ से हम इसको reload कर लेते हैं दोस्तों तो देखिए यहाँ पर bit play का जो ए फोल्डर आच चुका है अब हम इसको right click करते हैं और extract कर देते हैं तो अब हमारा काम हो चुका है इसको एक बार reload कर लेते हैं अब hit play यहाँ पर तो दोस्तों यहाँ पर अब इसको हम delete कर देते हैं क्योंकि इसकी ज़रुरत नहीं है अब तो यहाँ से scope confirm कर देते हैं अब हम जाएंगे अपनी स्क्रिप में और यहाँ से admin panel में जाएंगे अब हम यहाँ पर लगिन करना है दोस्तों अपने admin account से तो यहाँ पर मैं लगिन हो जाता हूं अब यहाँ से admin panel में जाना है दोस्तों उसके बाद यहाँ पर design का option है दोस्तों यहाँ पर थोड़ा नीचे scroll करेंगे तो यहाँ पर design का option है यहाँ से theme में जाएंगे यहाँ पर देखिए दोस्तों bit play का जो theme में आ चुका है अब इसको simply click कर दिना है activate पर अब यह अमारा activate हो चुका है अब इसको हम एक बार check कर लेते हैं open link in new tab तो देखिए दोस्तों यह बिल्कुल change हो चुका है तो यहाँ पर हम यहाँ पर प्रॉलम है उसको solve करेंगे पहली वाली वीडियो में बताया था दोस्तों कि YouTube की जो वीडियो है वो play नहीं होती है तो उसको आजम solve करेंगे यहाँ पर default player लगाएंगे YouTube की देखिए एक बार क के लिए किया प्ले नहीं हो रहा है लेकिन बहुत टाइम के बाद यहाँ पर प्ले हो जाएगा लेकिन बहुत बार क्लिक करना पड़ता है और यह यूटुब की जो प्राइवेसी पोलिसी के भी खिलाफ है दोस्तों अगर आप YouTube की वीडियो इंबेट करते तो उसके आगे क कुछ बी एक्ष्टा चीज 做 नहीं होना चाहिए तो यहाँ पुरा चीज एक्स्ट्रा है यह प्लेएर ही इप्ले डिफेरेंट है दोस्तों तो इसको हम YouTube की하शन करेंगे बहुत टाइम के बाद प्ले रहा है दोस्तों तो इसको में Son पर प्लेयर लगाएंगे इसके लिए आपको फिर से सी पैनल में जाना होगा तो यहां पर मैं यह दो साइड को कट कर देता हूं तो दोस्तो इसके लिए आपको इसके लिए यहां पर जाना होगा हमरों ट्यूब में यहां पर ब्लग सेक्शन में यहां से कोड मिलेगा लेकिन मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दूँगा दोस्तों वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हैं तो यहां पर ब्लग में यह वाला बीड प्ले का है दोस्तों तो यहां से आप बीड प्ले डाउनलोड कर सकते हैं लेकिन मैं अभी जो कोड हो लगाने वाला हूं तो उसके लिए यहां पर दूसरा लिंक है तो दोस्तों यहां पर आपको करना क्या होगा कि यहां से डाउनलोड कोड है यहां से डाउनलोड कोड में जाना होगा तो देखिए यहाँ पर आपको यह जो प्लेयर की इरोर है उसको फिक्स करने के लिए थीम के अंदर डेफर्ट के अंदर लियाओट के अंदर वाच के अंदर content.skml में जाके यह वाला code search करना है तो हम जाएंगे यहाँ पर डेफर्ट है दोस्तो लेकिन यहाँ पर वीड़ प्लेय के अंदर जाएगा different theme यूज कर रहे है तो different पर गयर यह अंदर नहीं तो bitplay के अंदर जा सकते है दोस्तों तो मैं यहाँ पर bitplay के अंदर जाएंगा bitplay layout के अंदर फिर हम जाएंगे watch के अंदर तो फिर हम जाएंगे watch के अंदर अब यहां पर content.html वाला फाइल जो इसको हम एडिट करेंगे अब यहाँ पे आपको यह पहला वाला कोड यह जो कोड है इसको सर्च करना है दोस्तों और इस कोड के नीचे यह नीचे वाला कोड हमको लगा देना है तो यहां पर मैं श्रीफ डेली मोशन सर्च करूंगा इतना सर्च करने से हो जाएगा Ctrl-C यहां पर CTRL याफ करके मैं सर्च पार को उपन करता हूं और यहां पर Ctrl-V तो दोस्तों देखें यहां पर मिल चुका है मुझे वह कोड तो यहां पर डिव का अप्सन जो है इसके नीचे एक बार इंटर करेंगे फिर यहां पर यह वाला कोड हम पेस्ट कर देंगे Ctrl-C अब यहां पर पेस्ट कर देते हैं हाँ अ इसको सेथे कर देते है इतर चला गया हूं तो इसके बात दोस्तों इक वक्र्ण जागा पर आमको खो को चेंज कर ना आए तो म यहां पर यह पाहला वाला कोरड हो गया अब यहां पर हमको थेम के अंदर के अंदर यहां पर सब्सक्राइब कर जाए अगर बीट प्ले का चेंज करना चाहते तो तो यहां पे लेवाउट वाच प्लेलिस्ट तो प्लेलिस्ट के अंदर भी जाना पड़ेगा दोस्तों आमको तो तो यहां पे उसी फोल्डर में वाच के अंदर ही प्लेलिस्ट टेस्टीमेल तो इसको इडिट कर देना है अब यहां पे भी हमको वही डेली मुशन सार्ज करना है तो यहां से मैं डेली मुशन को कापी कर लेता हूं तो मिल चुका है यहां पे हमको तो यहां पे हमको तो यहां पे डिवी जो है इसके आगे हमको इंटर करना है दोस्तों यहां पे इसके आगे इंटर करके यहां पे इसपेस बना लेना है अब यहां पे ओ कोड को कपी करना है दोस्तों तो इसको कंट्रोल सी कर लेते हैं क्यों पेंटर भी करदे तो दोस्तों हमारा काम होच चुका है अब हम एक बार स्क्रेप्टों कर लेते हैं यह प्ले होगा की नहीं तो यहां पे अट ज़ी磨कर मेंयों को तो जे ओपन करते हैं तो डाइरेट प्ले होना चाहिए वहां पे तो इसको कट कर देते हैं तो एक बार हम वीडियो को प्ले करके देख लेते दोस्तों तो मैंने वीडियो प्ले किया था तो इसको एक बार प्ले करके देख लेते हैं यूट्यूब का जो प्लेयर है वह सू होना चाहिए देखे यूट्यूब का प्लेयर हो चुका है अब डाइरेक्ट प्ले हो जाएगा यहां पर मुझे कलीक करने की जरुली नहीं है देखे कि दोस्तो यहां पे अभम को जो लोगो है ना थिम लगा है तो है फेलोग भी- चैन्ज करना पड़ेगा है तो मुंह पसकतर है था आपको लोगों चैन्ज करना उस हुम्हा को आपको यहां पे लोगो लाइट और लोगो पियांज ये तीन इमेज को हमें चेंज करना है आपने बनाया हुआ आइकन से तो यहां पर सेलेट फाइल कि यहां से मैं अपने आइकन चूछ कर लेता हूं इसको पहले अपलोड कर लेता हूं यह सेलेट तो यहां पर कुकीज में सेवे दोस्तों तो इसको मैं एक बार ओपन न्यू इंडिको विंडोस कर लेता हूं टो दस्तों देखिए यहां पर लोग चेंज ओचुका है तो कुछ शी तरह से करूब दोस्तों अगर वीडियो को आपको पसंद आयो तो लाइक करना मत मुलेगा सब्सक्राइब करना मत- UP भूलेगा दोस्तों तो मिलते नेक्ष्ट वीडियो में बाइ।